हलो एवरीवन मैं हूँ अकलोनमो सोशल से और आज के इस वीडियो में हम एक मैजिकल फोटो एडिटिंग आप्लिकेशन के बारे में बात करने वाले हैं और उसके पहले कि आपको डीटेल के बारे में बताओं दो पॉइंट्स पहले चीज़ के वीडियो स्पॉंसर नहीं है क अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं कर रहा है तो यार प्लीज कर दो प्लीज दो पर मैं आपको यहां पर एक चीज़ बताना चाहूंगा कि अगर आप मोबाइल फोन में अपने फोटोस को एडिट करने के लिए काफी सीरियस हैं तो मेरे साब से यह वन टाइम एक सो तीस रुपे इतना कोई बड़ा मांट नहीं है तो डेफिनिटी आप इस चीज़ को खरीच सकते हैं पर उनली आफ्टर आप इस पूरे वीडियो को देखे हैं क्योंकि आप इस चीज़ को देख लीजिए कि कितना मैजिकल है अगर मैं वर्ड मैजिकल यूस कर रहा अगर आप मुझे इंसाग्राम पे फॉलो नहीं कर रहे हैं तो यह है मेरे इंसाग्राम का हैंडल प्लीज जाए जाके फॉलो कीजिए आप मुझे मैसेज कर सकते हैं कुछ भी क्वेशन हमापे पूछ सकते हैं और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चलिए उपन करते हैं हमारी अप्लीकेशन टॉच री टॉच सबसे पहले आपको देखता है आलबम्स और तूटोरियल से आप फोटो उपन करते हैं टूटोरियल अगर आप देखना चाहें देख सकते हैं सबसे पहले नीचे object removal में आपके पास तीन option होते हैं पहला brush, select कीजिए, go पर click कीजिए और वह चीज वहां से चली जाएगी magically, दूसरा लासो, अगर आप उसको drag करके सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो आप उसके ओपर आसपस outline बना के आपको select कर सकते हैं, this might work in some cases, अगर नहीं करेगा, पर अगर आपने select कोई area किया हुआ है, उसके बाद में आप उस select area को erase कर सकते हैं, ताकि वो अगर आपने गलस selection किया है तो आप उसको improve कर सकते हैं, brush का size change करने के लिए, just go to settings in the same object removal, दूसरा है quick repair, quick brush, select कीजिए, select करते से जैसे आप अपनी उंगली को हटाएं यह वहाँ से, तो आपने आप automatically change हो जाएगा, blush, blemish remover, I'll talk about this later, brush size आप change कर सकते हैं, तीसरा है line remover, इस case में यह work नहीं करेगा, but I will make this work in separate case, आप यहाँ पर इसकी change करना चाहें, thickness को तो आप change कर सकते हैं, before, after click करने के लिए, उपर click कीजिए, दूसरा photograph, again quick selection tool में कर रहा हू जैसे select करेंगे, select करने के बाद में, जिससे ही छोड़ेंगे, हो जाएगा, अगर आप मेरा face अठाना चाहें, select कीजिए, and this is done, next बात करते हैं, एक और photograph में, ताकि मैं आपको बता पाऊं, line removal कैसे काम कहता है, जैसे आपको यहाँ पर wiring दिख रही, काफी सारी lines दिख रही है तो मैं इसको thin select करके रहता हूँ, क्योंकि wiring काफी thin है, सिर्फ आपको उसको tap करना है, जिए आपको पूरा drag करने की ज़रूत नहीं है, उसको draw करने की ज़रूत नहीं है, ज्यादा चीज़ों को धिहान रखने की ज़रूत नहीं है, just tap on it and it'll go, काफी magical है, अगर यही line सोड़ नहीं है, एक finger कैसे भी किसी भी direction में आप draw कीजिए और वहाँ से जो part होगा, बीच में अगर line remover से रह जाएगा, तो वह automatically हट जाएगा उस चीज से भी, मेरे साब से यह application काफी magical है, क्योंकि अगर आपको कोई चीज़ों को हटाना है, remove करना है, object remove करना है, काफी technical भी होगा तो this can be done really really well, snap seat से भी होता है, पर इतनी जादा advanced level पर मैंने नहीं देखा है, तो मेरे साब से this is definitely worth spending 130 rupees, आप क्या सोचते हैं, आप comment section में मुझे definitely बता सकते हैं, तो यह है amazing application touch retouch, अगर आप चाहें तो इस application को install कर सकते हैं, प्ले स्टोर से, जाइए सिर्च कीजे touch retouch, अगर आप कोई वीडियो पसंदाया तो प्लीज गिव दिस वीडियो बिग थम्स अप, लाइक कर दीजे वीडियो को और जाने के बाले प्लीज सब्सक्राइब, तरन नोटिफिकेशन अस वेल, I'll see you guys again in the next video, then have a great time and please take care.